हेलो फ्रेंड्स में आपका दोस मौमध अबूजर आज हम रेंडबू क्लासिक्स उसका लिस्टन नंबर सेवन देखेंगे दा ओनेस्ट उटकटर ओनेस्ट कहते इमानदार को उटकटर यानि लकड़हारा once एक मरतबा there was a woodcutter एक लकड़हारा था who lived जो रहता था in a village गाव में he was very honest man वो बहुत इमानदार आदमी था one day एक दिन he was cutting wood वो लकड़ी काट रहा था with his axe अपने कुलहारी से it was a very hot day बहुत ज़्यादा गर्मी का दिन था he felt thirsty उसे प्यास महसूस हुई and went to the river और वो नदी तक गया to drink water पानी पीने के लिए his axe उसकी जो कुलहारी थी slipped फिसल गई accidentally संजोग से अचानक from his hand उसके हाथ से and fell into the river और नदी में गिर गई जो उसके हाथ में गुलहारी थी वो सिलिप होकर पानी में गिर गई the woodcutter जो लकड़ा रहा था he started शुरू कर दिया crying चीखना चिलाना रोना the river goddess जो नदी की देवी थी heard सुनी his cry उसकी आवाज को and felt pity और उसे रहम आ गया on him उस शक्स पर उस लकड़ारे पर she came out वो बाहर आई off the water पानी से यानि वो नदी से बाहर आई उसकी आवाज सुनकर goddess जो देवी थी कहती है why are you crying तुम क्यों चीख रहे हो चिला रहे हो उटकटर कहता है my axe has fallen into the river जो मेरी कुलहारी थी वो नदी में गिर गई है what will I do now मैं अब क्या करूंगा how will I earn for my family how will I earn मैं कैसे कमाऊंगा for my family अपने परिवार के लिए the goddess went into the water जो देवी थी वो पानी में गई and came out और बाहर आई with a golden axe एक सोने की कुलहारी लेकर बाहर आई goddess कहती है जो देवी is this your axe gentleman सज्जन आदमी क्या ये तुम्हारी कुलहारी है उटकटर कहता है no no नहीं नहीं this is a golden axe ये तो एक सोने की कुलहारी है but my axe was made of iron जो मेरी कुलहारी थी वो लोहे की बनी थी the river goddess went into the water again जो देवी थी वो पानी में दोबारा गई and came out और बाहर आई with a silver axe एक चांदी की कुलहारी लेकर वापस आई goddess देवी पूछती है is this your axe dear प्यारे क्या ये तुम्हारी कुलहारी है उटकटर कहता है लकडारा no no नहीं नहीं this is a silver axe ये तो चांदी की कुलहारी है but my axe was made of iron जो मेरी कुलहारी थी वो लोहे की बनी हुई थी the river goddess went into the water again नदी की देवी एक बार फिट से वो नदी में जाती है and came out और वापस आती है with an iron axe एक लोहे की कुलहारी की साथ इस बार वापस आती है goddess देवी कहती है is this yours? क्या ये तुम्हारी कुलहारी है? उटकटर लकडारा कहता है yes yes हाँ हाँ this is mine ये मेरी है goddess कहती है you are very honest man तुम बहुत इमानदार हो आदमी I am pleased with you मैं तुमसे बहुत ज़्यादा खुश हूँ I will reward you मैं तुमें इनाम दूँगी for your honesty तुम्हारी मानदारी के लिए the river goddess जो नदी की देवी थी gave दे दिया all the three axes जो तीनों कुलहारीयां थी एक सोने की थी और एक चांदी की थी और एक लोही की थी to the utcutter लकड़ारे को खुशी से उसको तीनों कुलहारी दे दी उसकी इमानदारी को देखते हुए कि ये बहुत ज़्यादा इमानदार है utcutter लकड़ारा कहता है thank you goddess शुक्रिया देवी you have saved me उमेद दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी thank you so much for watching my video चलिए इसका सवाल जो आप देख लेते हैं झालिए आपको ये ग्यादा लेते हैं पुक्रिया जब साथिटाने को ये बहुत आपको ये साथिए श्तरिया प्रते हैं आपको येसे इसका सवाली है ये सवाली है ले बहुत वेसे दूआए झाल झाल